Hello friends, Assalamualaikum, welcome back to Ayesha's kitchen. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Bhuna ghosh की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद राइट साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि हमारी डेली वीडियोस नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की ओर। तो ये देखिए मैंने लिया है थोड़ी सी सौंफ, थोड़े lavang लिए हैं, थोड़े elachi लिए हैं, dal cheeni ली है और मैंने पेपर्स लिए हैं और ये मैंने लिया है मेथी, सूखी मेथी, और ये curd लिया है वन कप मैंने, और ये देखिए मैंने ginger garlic paste लिया हुआ है। और ये देखिए सूखे मसाले मैंने यहाँ पे लिया है धनिया पाउडर एंड मैंने यहाँ पे चिल्ली पाउडर लिया है, और ये मैंने लिया है गरम मसाला, थोड़ा सा मैंने लिया है नमक एंड येलो पाउडर। और ये मैंने जो ghosh है हमारा अच्छे से धो के रख लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है oil थोड़ा सा और थोड़ा धनिया पत्ता लिया है एंड मैंने यहाँ पे लिया है ऑनियंस। ऑनियंस को मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो चलिए बनाते हैं। बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे कुकर गरम के लिए रख लिया है। कुकर में अब हम डालेंगे oil. Oil जो है हमने हाफ कप लिया हुआ था इस कप से, एंड थोड़ा सा गर्म होने देते हैं oil. अब गर्म होने के बाद हम इसमें हमारे मसाले डालेंगे। मसालों में देखिए ये सारे मेरे जो गरम मसाले हैं ये Kusturi methi के बिना हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल देंगे। इसमें Kusturi methi थोड़ी देर बाद डालने वाले हैं, तो ये सारे डाल लेती हूँ मैं। इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे। देखिए ये थोड़ा सा अभी फ्राई हो रहा है। एट this point अब हम डालेंगे इसमें ऑनियंस। ऑनियंस मैंने बड़े ऑनियंस, दो ऑनियंस इसमें यूज़ किए हैं और इसे थोड़ा सा टू मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। एकदम से ब्राउन भी नहीं होना चाहिए, बस टू मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे बस। तो ये देखिए टू मिनट्स के लिए हो गया है। थोड़ा हमारा onion जो है थोड़ा सा नरम पड़ गई है। अब in the in this point मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ginger garlic paste. इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड इसी के साथ मैं थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई करूँगी ताकि इसमें जो कच्ची बास रहती है वो चले जाए इससे। और जब ये फ्राई हो गया तो अब इसमें मैं दूसरे मसाले डाल लूँगी। देखिए ये सारे मसाले मैंने जो लिया था, धनिया, येलो, चिल्ली, गरम मसाला और नमक, इन सारे चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छा फ्राई करें ताकि सारे मसाले अच्छे से मिक्सअप हो जाए।
थोड़ी देर के लिए इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। मैं नियरली नियरली हाफ मिनट इसे थोड़ी देर छोड़ दूँगी ताकि अच्छे से फ्राई अप हो जाए एंड मिक्सअप भी अच्छे से हो जाए। तो एट this time मैं थोड़ी सी जो Kusturi methi रखी थी वो अब हम इसमें डाल लेंगे और इसे डाल के भी हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला जो है बहुत ही अच्छे से भुन भी गया है और अच्छे बन गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारा गोश्त। ये जो मैंने गोश्त यूज़ किया है ये मैंने हाफ़ किलो यूज़ किया है और बकरे का यूज़ किया है। इसे अब हम अच्छे से एक मिक्स दे देंगे और फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए ताकि सारे मसाले जो है गोश्त में अच्छे से मिल जाए। तो ये देखिए अच्छे से मसाले भी अच्छे से मिल गए हैं और जो मसाला है गोश्त को अच्छे से लग गया है। एट this point में हमने curd जो लिया था वन कप, ये curd हम इसमें डाल लेंगे। एकदम से थिक कंसिस्टेंसी वाला curd यूज़ करें ताकि हमने जो भुना हुआ गोश्त बना रहे हैं तो हमारी जो ग्रेवी है वो एकदम से थिक ही रहेगी। तो ये डाल के अच्छे से मिक्स दें फिर से। और देखें अच्छे से हम इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। देखें मैंने नियरली फाइव टू टेन मिनट्स इसे पका लिया है और मसाले जो है अच्छे से ये जो ग्रेवी है थिक होती आ रही है। अब हम इसे क्या करेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे because हमारा जो गोश्त है वो अच्छे से गलना भी चाहिए। तो मैंने सेम कप जो मैंने दही यूज़ की थी वही कप से सेम कप में वन कप पानी डाल लिया है और एक मिक्स देके अब हम इसे ढक देंगे और विजल आने देंगे। विजल हम करेंगे फोर विजल्स। फोर विजल्स में हमारा गोश्त बनके तैयार हो जाएगा। तो अब हम इसे ढक लेते हैं। ढक के अब मैं विजल्स कर लूँगी। इसके बाद इसे ओपन करके नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया है। अब मैं ओपन करती हूँ। तो ये देखिए जो हमारी ग्रेवी है तो, तो देखिए थोड़ी ढीली ढीली लग रही है। तो मुझे एक्चुअली चाहिए एकदम से थिक कंसिस्टेंसी वाली ग्रेवी। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए कुकर ओपन करके ऐसे ही अच्छे से फ्राई पकाएंगे, पकाएंगे इसे अच्छे से ताकि जो हमारी जो ये है ग्रेवी जो है थिक बन जाए।
तो ये देखिए नियरली 15 मिनट्स तक पकाने के बाद आपकी ग्रेवी जो है एकदम ऐसे थिक कंसिस्टेंसी की हो जाएगी। इन दिस पॉइंट हम इसमें डालेंगे Coriander leaves बारीक कटे हुए और एक मिक्स दे देंगे और इसे ठंडा होने दे देंगे थोड़ी टाइम के लिए और इसे सर्व करेंगे। गैस ऑफ कर लिया है मैंने। तो देखिए अब हमें इसे निकाल लेती हूँ। तो एकदम झटपट से बन गया और एकदम मज़ेदार बनेगा, एकदम भुना हुआ गोश्त, मतलब देखिए एकदम से हाँ इसकी जो ग्रेवी है एकदम थिक सी रहेगी। एंड आप इसे चपातीस पूरीस के साथ एंड साइड डिश के जैसे या आप चावल के साथ यूज़ कर सकते हो। बहुत ही प्यारी रेसिपी है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। एंड आप लोगों को कोई भी रेसिपीज़ चाहिए मेरे किचन में एंड आप चाहते हैं कि हम बनाएं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ज़रूर से मैं बना के डालूँगी। तो ये देखें बन गई है। अब इसे निकाल लिया। देखिए एकदम से ज़बरदस्त लग रही है, बहुत ही यम्मी लग रही है। तो ये देखिए बन के एकदम तैयार है मेरी रेसिपी। तो जैसे मैंने बोला अगर रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ आपके रिक्वेस्ट कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए Assalamualaikum.